हेलो फ्रेंड्स क्याओं है वेलगम टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज हम लेकर रहा हैं बहुत ही प्यारा बहुत ही खुपसूरत तू कलर काट डिजाइन पैटन हाज हम आपको यह डिजाइन वाइट और ग्रेइन में बताएंगे फ्रेंडस बहुत ही सुन्दर और बहुत ही आसान तरीके से उल्टे सीड़े में डिजाइन पैटर्ण बनेगा, छे सलाईयों में आपका डिजाइन अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन ये 12 रो में हम आपको डिजाइन पैटर्ण आपको बताएंगे, तो यहाँ पर हम द 8, 9, 10, 11, 12 प्लस फंदा हमने इस्ट्रा लिया है, 25 फंदे लिया है, तो चलिए इस्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, यह डिजाइन बहुत ही खुबसूरत और प्यारी सी है, तो देखिए आप से यह जो है रोवन है, फर्ष्ट फंदा स्लिप करेंगे, और पूरी रो को ऐसे सीधा सीधा बुनते हुए कम्प्लेट करेंगे, तो रोवन को इस तरीके से सीधा बुनाई करेंगे, और आपसे ही यह रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे, बगल में बेल आइकन की घंटी, उसे प्रेस करना न बुन लेंगे, तो फ्रेंट देखिए, सेकेंड रो को भी आम इस तरीके से उल्टा बुन लेते हैं, वीडियो बढ़ी न हो, इसलिए चार सलाइयां इसी तरीके से आपको बुननी है, दो सलाइयां सीधी और दो सलाइयां उल्टी, तो इस तरीके से जैसे हमने दो सलाइया बुण करके आप जो Ε्क ए किधि natal हम में बुन करके हम आपको पूरा दिखाते हैं दखिए कहा रिधा तो अंदेज़ सेसे बुनाई की हिसा रोह हमने सीधा और उल्टा में देखी बुनाई कर लिया है तो इस तरीके से आपको six row complete करना देखिए इसमें design pattern जो है केवल six row का है लेकिन जब first में आप बुनाई करोगे न तो यह आपको six row ऐसे ही आपको सीधा उल्टा बुनाई करना है इसके बाद यहां से देखिए अब यह जो pattern है यहां से start होगा तो यह हमारा side का add stitch है इसको पहल इसके बाद देखिए फोर फंदे का यह design है तो one two three three फंदा बुन लिया हमने अब देखिए यह जो है इसे हम slip करेंगे अब देखिए one two three four देखिए four loops हमने इसे खोल लिया है और इस फंदे को हम यह left needles पर ले लेंगे और देखिए जो four loops है इनको भी हम left needles पर ले ले लेंगे अब यह four loops one फंदा फाइप हैसे हम बुनाई कर लेंगे ठीक देखिए इस तरीके से अब यह आपको repeat करना है देखिए one two three अब यहां पर देखिए इस फंदे को slip करेंगे one देखिए two three four four loops हमने खोल लिया अब यह जो है फंदा को हम इससे हम left needles पर लेंगे और इसके बाद हमने यह four loops हमने खोले है न देखिए one two three four और यह फंदा five इसको हम ऐसे five का one करेंगे फिर देखिए three फंदा बुनाई करेंगे one two three फिर देखिए इसे हम ऐसे खोलेंगे one two three four और इस फंदे को और loops को हम यह left needles पर लेंगे और यह five loops sorry one फंदा और four loops को एक साथ ऐसे बुन लेंगे फिर देखिए three फंदा बुनेंगे one two three फिर देखिए इसको one two three four इसके बाद देखिए हमें क्या करना है यह जो लूप से ना इसको और देखिए इससे हम उन जो है फट जा रहा है तो इस तरीके से फंदे को हम यह right needles से उठा लेंगे और इसको हम ले लेंगे left needles पर और इसके बाद देखिए four loops हमने ले लिए हैं देखिए four loops ले लिए है four loops और फंदा इसको हम बुनाई कर देंगे इस तरीके से फिर अगें three फंदा सिधा one two three अब देखिए इस फंदे को हम ऐसे slip करके one two three four और यह फंदा हम देखिए इससे फंदा और यह लूप्स को हम left needles पर ले लेंगे और बुनाई कर देंगे इस तरीके से और इसके बाद यह हमारे design pattern का देखिए ग्रीन कलर से six six color six रो जो है एक कलर से six रो एक कलर से आपको बुनाई करना है से उल्टा बुनते हुए पूरी रो को हम complete कर लेते हैं तो फ्रेंट देखिए हमारा यह जो है एक रो complete हो गया चुका है अब यह 9 रो है तो इसको हम देखिए फर्स फंदा स्लिप करके पूरी शलाई को ऐसे सिधा बुनते हुए complete करेंगे तो फ्रेंट यह 9 रो को इस तरीके से आप सिधा बुनते हुए पूरी रो को complete करेंगे फ्रेंट तो फ्रेंट देखिए 9 रो complete हो गया है अब 10 रो है और बैक साइड है इसको भी देखिए हम ऐसे फर्स फंदा स्लिप करके पूरी शलाई ऐसे उल्टा उल्टा बुनते हुए complete करेंगे तो इस तरीके से हम तो इस तरीके से हम पूरा कर लेते हैं तो फ्रेंट देखिए 12 रो है इसको हम फर्स फंदा ऐसे स्लिप करके पूरी रो ऐसे उल्टा उल्टा बुनाई करेंगे मुल 59 पूरा कि बहुत ही ऺथी सा डिजाइन है केवल आपको जो है चार सलाइं शीदा उल्टा बुनना है और फिर इसके बाद एक बूराइन लेना बहूत ही आसान सा है तो देखिए इस तरीके से आपको उल्टा बुनते हुए फ्रेंट्स इसे आप complete कर लीजे हम भी complete करके आपको बताते हैं तो फ्रेंट्स देखिए यह toils row complete हो चुका है लेकिन यह जो white colors हमने basic row colors हमने बनाया है यह 6 सलाईया ना इसे आप समझे कि यह basic row है इसकी बाद design pattern जो हमने यहां से green color से बताया है यहां से starting है क्योंकि यहां पर फंदे friends change होते हैं तो friend देखिए यहां first फंदा slip करके और यहां से हम white color add करते हैं देखिए यहां पर देखिए one फंदा हम बुन लेंगे अब design pattern यहां से start होगा तो यहां पर देखिए one फंदा slip करेंगे one two three four और जो one फंदा है न इसको हम इसे हम left needles पर लेंगे और यह जो है देखिए five loops का one ऐसे बुन देंगे देखिए इस तरीके से फिर इसके बाद three फंदा बुनेंगे देखिए यह बीच में हमने किया था न यह बीच में आएगा तो इसे हम हमारा देखिए one two three three फंदा हमारा हो गया अब जो यह three फंदा हमने बुना था न इसमें के बीच का जो यह फंदा है इसको हम ऐसे slip करेंगे one two three four four loops करेंगे और देखिए यह one फंदा हम ऐसे left needles पर लेंगे और यह लूप भी साथ में हम ले लेंगे फोर इसके बाद यह four loops one ऐसे बुनाई करेंगे देखिए इस तरीके से अगे थ्री फंदा सिधा बुनाई करेंगे फिर इसके बाद इस फंदे को हम खोलेंगे one two three और यह four और अब हम यह फंदा को left needles पर लेंगे और यह loops भी लेंगे फोर और यह four loops one फंदा हम बुनाई कर लेंगे सुरी देखिए one loops हमारा चूट गया है थ्री लूप समने लिया था देखिए यहां पर हमारा वन लूप से यह चूट गया तो यह four loops और वन फंदा इस तरीके से बुन लेंगे फिर अगे थ्री फंदा वान तू थ्री लेंदा हम इस करेंगे फिर यह फंदा हम सलेब करेंगे one to three और यह four अभिए one लूप समने लेते हैं और इससे हम इससे लेंगे राइट नीडल्स पर और यह 4 loops हम ले लेते हैं, ठीक न और 1 फंदा और 4 loops हम एक साथ ऐसे मुनाई करेंगे, इसके बाद 3 फंदे मुनाई करेंगे, देखिए 1, 2, 3 फिर यहाँ पर देखिए हम यह फंदा स्लिप करेंगे, और इस लूप्स को और फंदा को एक साथ लेंगे इसे देखे बुनाई कर लेंगे इसके बाद थ्री फंदा सीधा आप देखिए इस फंदे को स्लिप करेंगे वान टू थ्री फोर और देखिए लूप्स और फोर फंदे को और फिर इसे हम मोर लेंगे तो फ्रेंट देखिए डिजाइन पैटर्न का ये कंप्लीट हो गया इसके बाद यहाँ देखिए फ्रस्ट फंदा स्लिप करेंगे और ये हं पूरी रोओ को ऐसे उल्टा उल्टा बुंदते हुए हम कंप्लीट कर लेते हैं फ्रेंट तो फ्रेंट देखिए हमने ये डिजाइन दो डिजाइन कंप्लीट किया है six room ये श्क्रोम ये देखिए कितने अच्छे प्यारे-पैरे बक्स बन कर ये आ बनाते से थाएंगे बनाते संस्वाइब बनता जाएगा और ंसमों और इसे तरहे कि आप बना बनाएगे अगर फ्रेंड्स आपप पूरी डिजाइन देखिए तो फ्रेंड्स reference वाला एक टाइन और बना लिया है कि इस तरीकिसे आप six row में once लेके six row यहां से design pattern complete करते जाएंगे six row में यहां तो 12 row में design हो इसी तो इस आपडें डिजाइन पैटरं complete हो जाता है लेकिन जो है फंदे change हो जाते हैं तो पहले जब हम बुनाई करते हैं तो वन फंदा सीधा हम जो है डॉप करके इसके लूप समय है जब हम आते हैं यहां पर तो यहां पर वरन साइड का अश्टी चरहता है वन और फंदा सीधा बुनेंगे और इसके बीच वाले फंदे में हम जो है loops निकालते हैं तो इस तरी तरीके से आप बनाते जाएगे देखे कितनी प्यारी और खुबसूरत सी डिजाइन बनी है छोटे छोटे बॉक्स में डिजाइन कितनी खुबसूरत दिख रही है और देखे यह back side है तो friends बहुत ही सुंदर और बहुत हीजी सा बनने वाला यह डिजाइन पैटर्न है अगर आपको डिजाइन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं ने जी जैंक साथ ने इस्ट वीडियो में थाइंक यू बाइबाइ